सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है Bihar Bihan में।
नमस्कार।
जी, जी। स्वागत है आपका प्रशांत जी कार्यक्रम में। मैं अपने दर्शकों को अब बताना भी चाहूँगी कि आपने एफटीटीआई में भी अ, फ़िल्म का कोर्स भी किया है और पटकथा लेखन का भी आपने सर्टिफिकेट कोर्स किया है।
जी, जी। जी।
लगातार आप इस क्षेत्र में काम कर रहे हैं, 22 वर्षों का लंबा अनुभव है आपके पास और साथ ही आप फ़िलहाल में काम कर रहे हैं अ, वुमेन्स कॉलेज पटना में, आप व्याख्याता के तौर पर भी काम कर रहे हैं।
जी। जी। जी, जी।
यानी अ, जो नई जनरेशन है उनके साथ भी आप जुड़े हुए हैं।
जी, ज़रूर, ज़रूर।
<laughs> और इसी के साथ सवाल मेरा ये आपसे अ, कि अ, फ़ोटोग्राफी जैसे कि आम तौर पर हम देखते हैं कि अ, हम सभी को ये शौक़ होता है कि जो क्षण है उसे हम कैमरे में कैद कर लें और घूमने गए तो फ़ोटोग्राफी और कोई पर्व त्योहार आया, ऐसे भी मन किया, कुछ अच्छा लगा तो कैमरा क्लिक हो ही जाता है।
जी। जी हाँ।
पर जो एक प्रोफ़ेशनल फ़ोटोग्राफी है अ, उसकी क्या बारीकियाँ हैं?
अ, देखिए आज तो रक्षाबंधन है और आपने शुरुआत में जैसा अ, कहा कि धागे की बात है, तो फ़ोटोग्राफ़ी भी एक धागा ही कहें, दो छोर हैं इसके।
जी। जी।
एक है प्रकाश और अगर हिंदी की बात करें तो छायाचित्र है, तो प्रकाश का संबंध छाया से होगा, छाया होगी तो प्रकाश होगा, तो वही दो धागे अगर बात करें यहाँ हैं, तो फ़ोटोग्राफ़ी अगर हम बात करें कि अ, क्या ध्यान देना है उन्हें, तो फ़िल्म, सेंसर ये कई सारी बातें हैं, लेकिन उसमें एक वर्ड आता है सेंसिटिविटी की हम बात करते हैं।
हुँ।
सेंसिटिविटी मतलब वो कितना अ, उससे वो रिएक्ट करता है और इंग्लिश में अभी हम बात करें डिजिटल फोटोग्राफी तो सेंसर यानी वो सेंस कितना करता है।
जी।
तो फोटोग्राफी ये वही बात है, आप उस क्षण को, उस पल को, उस गति को, उस क्षण में जो गति है, जो क्रियाएं हो रही हैं, जो गतिविधियां हो रही हैं, उसे आप कितने बेहतर तरीके से कवर कर पाते हैं और कितने सेंसिटिवली उसको, उसको सेंसिटिविटी से आप अ, मतलब एक तरह की बात कहूँ, आप उसे समझ पाते हैं और तभी वो एक हम अच्छे पल को, अच्छी फोटोग्राफ्स को हम कवर कर पाएंगे।
हुँ।
बिल्कुल सर।
तो जहाँ तक रहा बच्चों को बताने की, तो हम, मैं यही बताता हूँ कि पुराने समय जैसे अगर हम बात करें तो करीब एक सौ तिरानवे साल का एक सफ़र हमारा ये हो चुका है आज से अठारह सौ उनचालीस के बाद, तो शायद नौ साल या आठ साल बाद हम लोग दो सौ साल कह सकते हैं कि फोटोग्राफी का इतिहास ये हो जाएगा।
हुँ। जी।
तो अगर मैं बात करूँ तो बच्चों को बताता हूँ कि कैसे फिल्म, जिसमें हम केमिकल्स पर काम करते थे और अभी हम डिजिटली काम करते हैं, तो कैमरा एक माध्यम है और कैमरे के पीछे जो खड़ा व्यक्ति है वो तस्वीर बनाता है। तो माध्यम को कैसे उपयोग में लाना है, किन बारीकियों का ध्यान रखना है, और बारीकियां मतलब आप क्या कहना चाहते हैं, आप किन चीज़ों को दिखाना चाहते हैं, ये बड़ी बात है।
अच्छा।
जी प्रशांत जी, आपने बारीकियों की बात की, आप पढ़ाते भी हैं स्टूडेंट्स को।
जी, जी।
अगर अभी की बात की जाए तो जैसा हमने पहले भी बोला था कि फ़ोटोग्राफ़ी को लोग इस तरीके से कैमरा सबको मिल गया है, सब फ़ोटो खींच के खुद को फ़ोटोग्राफ़र बोलते हैं।
जी, जी, जी। जी, जी, जी।
बहुत भटकाव भी है, जो बच्चे देखते हैं, जो बनना चाहते हैं उनको सोशल मीडिया का इन्फ्लुएंस है, और कोई भी फ़ोटोज़ लेकर के अ, डाल देता है, तो इसको किस रूप से देखते हैं आप और ये दर्शकों जो देख रहे हैं उनको क्या कुछ बोलना चाहेंगे?
जी, ज़रूर। हम्म, हम्म। देखिए अ, कैमरा मैंने पहले भी कहा कैमरा एक माध्यम है और माध्यम या तकनीकी कोई विशेषता हमारे हाथ आ जाए, इसका मतलब ये कतई नहीं होता कि हम जो चीज़ देख रहे हैं उसे क्लिक कर ही लें।
हुँ।
पहली बात है कि धैर्य, अगर फ़ोटोग्राफ़ी की हम बात करें तो धैर्य चाहिए। धैर्य मतलब आप जो कहना चाहते हैं उसके लिए समझिए, आप क्या कवर कर रहे हैं, क्या क्लिक कर रहे हैं और जब आप फ़ोटोग्राफ समझेंगे तभी एक बेहतर तस्वीर बना पाएँगे। अभी हमारे हाथ में एक तकनीक है, मोबाइल उठाया, क्लिक कर लिया, चीज़ें दिखी, क्लिक कर ली, लेकिन क्या वो चीज़ अपनी बातों को सही तरीके से कम्युनिकेट कर पा रहा है?
अच्छा। जी।
क्या जो हम चाहते हैं कहना वो चीज़ वो कह पा रही तस्वीर? तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना होगा और प्रकाश की दिशा, छाया, कलर, रंग, इन सब का समायोजन है और उस जिस तस्वीर को हम उतार रहे हैं, क्या जो बारीकियाँ मैं समझ पा रहा हूँ वो तस्वीर में वो बातें कह पा रही हैं, तस्वीर में निकल कर आ पा रही हैं, इन सब चीज़ों का ध्यान देना बेहद ज़रूरी है।
हुँ।
और सोशल मीडिया और एआई की बात करते हैं हम लोग, सोशल मीडिया की बात करते हैं, तो कुछ निजता की बात होती है, जो हम लोग बात हमेशा कहते हैं राइट टू प्राइवेसी।
जी, जी।
तो सोशल मीडिया का उपयोग भी बड़े अ, मुझे लगता है कि आपको बहुत बुद्धिमानी से, बहुत ही अ, सजग रह के करने की ज़रूरत है, खासकर आज के दौर में। तो बच्चों या जो भी नए पढ़ाता हूँ उनको मैं कहता हूँ कि आप फ़ोटोग्राफ्स क्लिक करें, लेकिन हर तस्वीर सोशल मीडिया पर जाने लायक नहीं होती है। वो तस्वीरें क्या कह रही हैं, क्या वो जाएँगी, उसका कोई मतलब है, कोई मायने है उसके, कोई अर्थ है?
हुँ।
अगर अर्थ है तभी बेहतर है, अन्यथा तस्वीरें तो मैं सैकड़ों खींच लूँ, आप भी शूट कर लेते हैं, लेकिन क्या वो सही मायने में वो तस्वीर अपनी बात को बयां कर पाएगा? जैसे एक आम बोलचाल की भाषा में कही जाती है कि एक तस्वीर हज़ार शब्द के बराबर है।
बिल्कुल।
जी, जी।
तस्वीर को हम देख लें तो कह दें कि भाई ये तस्वीर क्या कह रही है।
हाँ, हाँ।
तो ये बात क्या वो सही में जो बातें हम कहते हैं वो बात वहाँ परिलक्षित हो पा रही है या बात वो कह पा रही है कि नहीं, इसका हमें ध्यान रखना होगा।
सही कहा। हुँ। जी, जी। आपने बारीकियों के बारे में बातें की और ये भी आपने कहा कि हमें देखना है कि अगर हम जो तस्वीर लेते हैं, कौन-सी तस्वीर सोशल मीडिया पर हमें ज- डालनी चाहिए, नहीं डालनी चाहिए।
जी। जी, जी। एकदम, जी।
समय के बदलाव के साथ-साथ प्रशांत जी अ, फ़ोटोग्राफ़ी एक करियर के रूप में भी सामने आया है।
जी।
शौक का दायरा अगर मैं कहूँ तो उसे पार करके करियर के रूप में दिखता है।
जी।
तो कहाँ-कहाँ करियर में इसकी संभावनाएँ हैं?
देखिए अ, इंटरनेट आने के बाद पहले जैसे हम एनालॉग की बात करें तो अगर पहले की बात करें तो तस्वीर आज की तस्वीर 3 दिन के बाद अखबारों में छपती थी।
जी।
वो एक अंतराल होता था प्रोसेस करना, प्रिंट करना, फिर उसे अ, अखबार में छपना।
हाँ।
लेकिन समय के आधार पर बदलाव आई, तकनीकी बदलाव आए और आज इंटरनेट जिसे हम कहते हैं, जो तकनीक संचार क्रांति की बात करें, तो अब उसमें त्वरित गति है, मतलब फ़ास्ट सारी चीज़ें हो रही हैं। तो अ, बच्चों के करियर के लिए, नए जनरेशन के लिए करियर की बात इसमें है और इंटरनेट ने एक स्टॉक एजेंसी, स्टॉक फ़ोटोग्राफी से हम कहते हैं, वो एजलेस होती है। कुछ तस्वीरों की उम्र होती है, कुछ तस्वीरों की कोई उम्र नहीं होती है।
हुँ।
तो ऐसी तस्वीर जो जिसकी कोई उम्र नहीं होती उसे हम कहते हैं स्टॉक फ़ोटोग्राफी में डालते हैं। वो चाहे पिक्टोरियल हो, चाहे लैंडस्केप हो, टूरिस्ट प्लेस हो, कुछ भी चीज़ें आपकी हेरिटेज हो सकती हैं, फेस्टिवल्स हो सकते हैं और कुछ स्टॉक एजेंसी जैसे हम कुछ चीज़ों को फीचर राइटिंग के जो फ़ोटोग्राफ्स करते हैं, उन तस्वीरों का उपयोग हम स्टॉक में कर सकते हैं और ये करियर के बेहतर अ, एक तरीके से एक नए द्वार खुल रहे हैं बच्चों के लिए।
अच्छा।
इंटरनेट आने के बाद आई स्टॉक, इंडिया पिक्चर्स, ऐसे कई हैं, गेट्टी इमेजेस, रॉयटर्स, ऐसे कई एजेंसीज हैं जहां आप अपनी फ़ोटोग्राफ्स को अपलोड कर सकते हैं। उनके पास एक तरीका है कि पहले वो आपकी फ़ोटो को समझेंगे, अगर वो फ़ोटोग्राफ्स उनके उस लेवल पर, स्टैंडर्ड पर खरे उतरते हैं, फिर वो आपको रिटेनर बना लेते हैं और आपकी फ़ोटोग्राफ्स को रिटेन करने के कुछ फ़ी पे करते हैं, और फिर जब वो फ़ोटोग्राफ्स बिकती हैं मार्केट में तो उसके पैसे आपको मिलते हैं।
जी। हुँ।
तो आप घर बैठे पूरी दुनिया में अपनी तस्वीरों को दिखा सकते हैं, चाहे बिहार हो, पूरे देश की बात हम कहें या अपने क्षेत्र की बात कहें या आप किसी कस्बे की बात कहें, तो उस तस्वीरों को, वहाँ की विशेषता को आप पूरे विश्व के पटल पर आप ला सकते हैं।
हाँ।
प्रशांत जी, आपने बहुत सही बात कही कि इस तरीके से बच्चे आगे जा सकते हैं।
जी।
बट एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट जी चीज़ है जो कि हम इस पूछना बहुत ज़रूरी है। अगर फ़ोटोज़ लेते हैं, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कैमरा, यानी कि
जी।
हुँ।
इक्विपमेंट जो हम यूज़ करते हैं वो काफ़ी ज़रूरी है कि हम किस तरीके का इक्विपमेंट हम
बिल्कुल।
जी।
चूज़ कर रहे हैं और उससे फ़ोटो खींच रहे हैं।
जी।
तो उसके बारे में हमारे दर्शकों को बताएं कि वो किस तरीके का इक्विपमेंट वो ख़रीद सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं।
जी। आ, कैमरा अब तो आ, कैमरे का इतिहास आ, आ, बात करते हैं तो बहुत लंबी चौड़ी बात होती है उस पर, लेकिन हम इतिहास की बात मैं नहीं कर रहा अभी। जो बदलाव है, तकनीकी बदलाव है, बहुत तेज़ी से हो रहा है। जैसे पहले एसएलआर, फिर डीएसएलआर, फिर मिररलेस, फिर मोबाइल कैमरे, मोबाइल में पिक्सल, फिर मेगा पिक्सल्स, अब गीगा पिक्सल की बात है।
जी।
तो इतनी सारी बदलाव जो आ रही हैं उसमें आप इन चीज़ों को तय कर पाना कि आपकी ज़रूरत क्या है, इसके आधार पर मुझे तय करना है। अगर मैं बात करूं तो कैमरा अच्छा हो, सेंसर क्वालिटी अच्छी हो, आपके फ़ोन की बैटरी बैकअप अच्छी हो, अगर फ़ोन का कैमरा है तो, और नहीं तो अगर आप डीएसएलआर या मिररलेस कैमरे में जा रहे हैं तो आपकी मेगापिक्सल अच्छी हो, प्रोसेसर फास्ट हो और बैटरी बैकअप अच्छी हो।
हुँ। जी।
और लेंस, सबसे बड़ी बात मैं लेंस के बारे में कहूँगा कि फ़ोटोग्राफी में कैमरा एक महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है, बात सही है, लेकिन उसके आगे लेंस जो है वो ज़्यादा ज़रूरी है।
हुँ।
अगर लेंस की क्वालिटी अच्छी होगी तो थोड़ी बहुत हम कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर सेंसर अच्छी हो, सारी चीज़ें अच्छी हो और लेंस की क्वालिटी ख़राब हो तो आपकी एक अच्छी तस्वीर ख़राब हो सकती है।
जी।
तो थोड़े से कैमरे में कॉम्प्रोमाइज़ कर लें, लेकिन मैं ये कहूँगा कि लेंस में कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, क्योंकि
ना करें।
जी, जी।
प्रकाश जो है वो लेंस के द्वारा ही आपके कैमरे तक आएगा, और अगर लेंस अच्छी रहेगी, लेंस की क्वालिटी अच्छी रहेगी, फास्ट लेंसेज रहेंगे, तो आप बेहतर तस्वीर बना सकते
हुँ।
तो ये तकनीकी ज्ञान बहुत ज़रूरी है हमारे दर्शक जो भी देख रहे हैं।
हैं। जी।
बिल्कुल, बिल्कुल। जैसे कि आपने बताया कि तकनीकी पक्ष क्या ध्यान देना चाहिए जब भी हम कैमरा खरीदते हैं, तो हमें किन अ, पहलुओं पर ध्यान देना चाहिए।
जी।
इसके साथ ही कई बार होता है ना कि हमें इच्छा होती है कि हम फ़ोटोग्राफ़ी अच्छा कर लेते हैं, तो हमें इस पर अ, प्रोफ़ेशन के तौर पर इसे अपनाना चाहिए। तो ऐसे कौन से कोर्सेज़ अवेलेबल हैं हमारे यहाँ अ, जो कर सकते हैं?
जी, कोर्सेज जी, इंडिया में भारत की बात करें तो भारत में कई ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं, साउथ में भी हैं, नॉर्थ में भी हैं और अ, दिल्ली के अंदर भी हैं, पटना में भी आर्ट्स कॉलेज में पढ़ाई होती है, जो मास कॉम के बच्चे हैं उनको भी पढ़ाया जाता है, डिप्लोमा कोर्सेज, सर्टिफिकेट कोर्सेज हैं, ऑनलाइन कोर्सेज भी हैं और अ, देश से बाहर भी ऐसे कई इंस्टीट्यूट्स हैं, जैसे न्यू इंस्टीट्यूट फोटोग्राफी एन है, सिंगापुर में इंस्टीट्यूट्स हैं, कई सारे ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जहां आप फोटोग्राफी में सर्टिफिकेट या डिप्लोमा आप कर सकते हैं या बैचलर्स डिग्री भी कर सकते हैं।
जी। हुँ। हुँ।
और इस समय में अगर हम बात करूं अभी के समय में, तो पहले रिसर्च कोई नहीं करता था और अब मैं जब बच्चों को पढ़ाता हूं तो जब पेपर्स देखता हूं तो इस फील्ड में भी लोग रिसर्च कर रहे हैं कि फोटोग्राफी में क्या-क्या चीज़ें, सोशियोलॉजी में फोटोग्राफी का क्या एक असर है वो भी लोग यूज़ करते हैं, साइकोलॉजी में लोग पढ़ाई करते हैं फोटोग्राफी में क्या उसका असर होता है।
बिल्कुल। जी, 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 जी।
तो आयाम कई सारे खुले, ऐसे नहीं कि द्वार नहीं खुले हैं।
तो जैसा कि आपने बताया कि हर क्षेत्र में जो फ़ोटोग्राफ़ी है वो निखर करके आ रही है।
जी। जी, जी।
आज विश्व फ़ोटोग्राफ़ी दिवस है और आप लगातार 22 वर्षों से इसमें काम कर रहे हैं।
जी।
आज के विशेष दिन पर क्या कहना चाहेंगे?
मैं ये कहूँगा कि अ, कैमरा एक माध्यम समझिए, अपने आप में निखार लाइए और निखार करने का मतलब कि आप जो तस्वीरों को आप ले रहे हैं, जिन्हें आप क्लिक कर रहे हैं, उनके विषय में आप सोचिए और तब क्लिक करिए।
जी। हुँ, हुँ।
क्योंकि शटर बटन दबाने से एक तस्वीर नहीं बनती है, तस्वीर बनती है आपके सोचने से और उस तस्वीर को फ्रेम करने से। इस नई पीढ़ी में या यूँ कहूँ कि अभी के जो दौर में, मैं नई पीढ़ी नहीं कह सकता, बस इस दौर में क्या है कि डिजिटल क्रांति में एक जो फ़र्क आया है कि 85% हम शूट नहीं करते हैं, बट हम लोग पुराने दौर के जो लोग हैं वो 85% क्लिक करते हैं, 15% एडिटिंग पर भरोसा करते हैं।
जी।
अब ये उलट हो गया है। तो मैं संदेश यही दूंगा कि आप भी उसी दौर को अपनाएं, उसी तरीके को अपनाएं, ओल्ड स्कूल जाएं, 85% तस्वीरों को बनाएं, 15% आप रिटचिंग या एडिटिंग पर ध्यान दें और तस्वीरों को आप संजो कर रखें और डिजिटल फोरम को यूज़ करें, इंटरनेट को यूज़ करें और इसमें कैरियर के अभी उन्हें द्वार जी आयाम है
बहुत बढ़िया। हुँ। जी, जी। बहुत सारे आयाम हैं।
बिल्कुल।
खुले हैं और डॉक्यूमेंट्री, फोटो डॉक्यूमेंटेशन है, एनजीओ के लिए काम कर, कई सारे क्षेत्र जहाँ आप काम कर सकते हैं।
जी, जी, बिल्कुल। बहुत सारे क्षेत्र हैं। हुँ, हुँ। जी, जी। और साथ ही प्रज्ञा, हम अपने मेहमान को धन्यवाद भी देते चलें।
तो
बहुत-बहुत धन्यवाद प्रशांत जी, आज
बिल्कुल प्रशांत जी।
जी।
वक्त निकाल कर हमारे कार्यक्रम में इतनी महत्वपूर्ण जानकारियाँ देने के लिए। आपको भी वर्ल्ड फोटोग्राफी डे की असीम
जी।
शुभकामनाएँ।
शुभकामनाएं और रक्षाबंधन की शुभकामनाएं।
जी, धन्यवाद,
धन्यवाद आपका।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
हमारा डीडी बिहार और रक्षाबंधन का जो ये दिन है वो बहुत ही सुंदर दिन है और जो भाई बहन का प्यार है वो आपस में इतना सुंदर दृश्य प्रस्तुत करता है ना प्रज्ञा?
बिल्कुल। और ये कहते हैं ना कि रक्षाबंधन का आज पर्व है और काफ़ी जो भाई-बहन का जो प्यार है वो इतना प्यारा है, ये भारत देश को दर्शाता है कि हमारा भारत कितना अच्छा और कितना कल्चरली रिच है।
हम्म। हाँ। हाँ, हाँ। बिल्कुल।
बिल्कुल।
और अभी जो घर में माहौल होगा ना प्रज्ञा, वो भाई बहन की तैयारी का होगा और साथ ही जो रक्षाबंधन का त्यौहार है उसकी शुरुआत हो गई है और ये जो पर्व है आप सभी के लिए शुभ हो।
तो आप मनाइए रक्षाबंधन और हमें कहिए अलविदा।
हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।